फर्स्ट आकृति छायांकित याद कीजिए। पी क्यू चौबीस सेंटीमीटर, पी आर सात सेंटीमीटर तथा ओ वृत्त का केंद्र है। Find द area of shaded region in figure if P Q is 24 centimetre, P R is 7 centimetre and O is द centre of circle. बच्चों यहाँ पे इन्होंने आपको स्पेशली क्या बताने का प्रयास किया कि O is द centre of circle, O जो है वृत्त का केंद्र है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले क्या ध्यान में आ जाता है कि अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है। ये बिल्कुल important बात ध्यान रखनी, अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है। सबसे पहली बात जो हमने यहाँ पे ध्यान रखनी, पहले लिखेंगे angle on semi circle is angle semi of 90 degree. अब यह मीन्स क्या हो गया कि ये वाला एंगल जो है वो 90 डिग्री आ गया। Angle Q P R 90 degree. अब ये 90 डिग्री है, इससे क्या हो गया तो हमारी जो ट्रायंगल है पी क्यू आर, ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गई। क्या बन गई ये? राइट एंगल ट्रायंगल। हमें यहाँ दिया हुआ क्या है देखिए, P Q is equal to twenty four, ये हमारे पास पी क्यू ये 24 दी हुई है, फिगर में देख सकते हो इसको, और पी आर जो है वो 7 दिया। पी आर कितनी है? 7। हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे बच्चों इस ट्रायंगल में, want to find out R Q, ठीक है, क्या निकालेंगे हम? आर क्यू। कैसे आएगा? हाइपोटेन्यूज होगी ये, ट्रिग्नोमेट्री में भी समझा था, ये हाइपोटेन्यूज है, उसमें क्या करते हैं हम इसको बेस का स्क्वायर जमा परपेंडिकुलर का स्क्वायर। यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे, आर पी का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर, और ये हमारे पास कितना आ जाएगा, सेवन स्क्वायर प्लस का स्क्वायर। ये कैलकुलेशन आपको ध्यान रखनी है, 49 और ये 576 ऐड करेंगे 625 आ जाएगा, और 5 का हमारे पास, अब हमारे पास आर क्यू कितना आ गया, 25 आ गया ये।
अब हमने निकालना है इसका, अब शेडेड पोर्शन है, शेडेड पोर्शन में क्या करेंगे हम, आप पहले इसको देखिए, ये हाफ सर्कल हो गया, पहले हाफ सर्कल का एरिया निकाल लेंगे और उसमें से ट्रायंगल का एरिया माइनस कर देंगे, क्योंकि ये ट्रायंगल जिसमें वाइट नज़र आ रहा है ये माइनस कर देंगे और ब्लू पोर्शन जो है हमने उसका एरिया फाइंड आउट कर यहाँ क्या लिखेंगे, एरिया ऑफ शेडेड रीजन, छायांकित भाग का भाग का क्षेत्रफल आ जाएगा बच्चों हमारे पास। अब हाफ सर्कल है यानी कि pi r square upon two minus area of triangle P. अब देखिए हमारे पास हमने पी क्यू आर ट्रायंगल थी, इसमें से हमने हाइपोटेन्यूज निकाल लिया था और हाइपोटेन्यूज से क्या आ जाएगा हमारे पास, रेडियस आ जाएगा, ठीक है ना। और रेडियस कितना आ जाएगा, इसका आधा, आर क्यू का आधा। ये आपने ध्यान रखना है। यहाँ पे आर हमारे पास कितना आ जाएगा, twenty five upon two, five upon, और यहाँ करेंगे हम one upon two, twenty two upon seven two twenty five upon twenty five upon, ये क्या आ जाएगा हमारे पास, area of semi circle minus area of right angle triangle, one upon two into R two P Q, एक बटा दो गुना आधार गुना लंब। तो अब कैलकुलेट करना है, देखिए से ट्वेंटी टू को काटा इलेवन आया, ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स ट्वेंटी फाइव आएगा, और सिक्स ट्वेंटी फाइव को देखिए इलेवन से मल्टीप्लाई करना है, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू एंड फाइव ट्वेंटी सेवन, और इलेवन सिक्स ज़ा सिक्सटी सिक्स और टू एट, और ये हमारे पास आ गया six eight seven five upon eight minus, यहाँ पे वैल्यू पुट कर लेते हैं one upon two into seven twenty, cut कर दिया। अब इसको डिवाइड करना है, देखिए sixty eight point six, six thousand eight hundred twenty five seventy five को थाउजेंड हंड्रेड सेवेंटी फाइव को ट्वेंटी एट से। बच्चों डिवीज़न का काम देखो आप सबको अच्छे से आना चाहिए। तो किया फिफ्टी सिक्स और ये ट्वेल्व, ऊपर से सेवन हमने यहाँ पे कैरी किया और सात चौक सात पंजे, और ये अब हमारा इसके बाद फोर पे फाइव पे जा सकता है, ट्राई कर लेते हैं। फाइव पे वन फोर्टी आ जाएगा, नहीं फोर पे जाएगा, आठ सौ का बत्ती का दो लगेगा तीन, आठ और तीन ग्यारह, तीन और से फाइव कैरी किया और अब ये फाइव पे चला जाएगा क्योंकि वन फोर्टी आ रहा था वहाँ के बाद वन फिफ्टी लेफ्ट आया, यहाँ से डेसिमल लेके ज़ीरो नीचे ले लेनी है और फिर फाइव पे चला गया क्योंकि वन फोर्टी बचा टेन, ज़ीरो और ली और अब ये क्या हंड्रेड, जब ये हंड्रेड बना थ्री पर जाएगा है ना, और थ्री पर जाके आएगा आठ सौ साठ, अपना बचा एक ज़ीरो और ली, ये फाइव बेटे ऐसे ये फाइव पे चला गया तो अब इसको क्या लेंगे two five point five four ले लेते हैं क्योंकि एक जो नेक्स्ट वाला है वो अब या फाइव या फाइव से अब वो तो वन एक में बढ़ा देते हैं। और ट्वेल्व सेवन जा टी तो हम यहाँ, और अब हमारे पास इसको हमने इसमें से घटा लेना है, घटाने में भी आपने गलती नहीं करनी है, मैं उसका भी आपको एक बार खास करा रहा हूँ। 84 यहाँ पे लिखना पड़ेगा क्योंकि डेसिमल के नीचे बच्चे गलती क्या करते हैं, 54 के नीचे 84 लिख देते हैं तो फिर हमारा सम गलत हो जाएगा। और हमारे पास आंसर आ गया 161.5 सेंटीमीटर। ये बच्चों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया और एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन कितना है हमारे पास 161.34।